जय हिंद all of you. Counting figure का ये हमारा फोर्थ लेसन है। आज के इस लेसन में हम number of rectangles दी गई आकृति में कितने आयत बने हुए हैं इनको हम स्टडी करेंगे, कितनी वैरायटी होती हैं, कितने टाइप्स होते हैं, कितनी मेथड्स बता रहा हूं। आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए तो आपको एक एक मेथड अच्छे समझ में आ जाएगी। तो number of rectangles के लिए हमको कहना क्या होगा, इसके लिए मैं आपको दो मेथड बता रहा हूं। उन दो मेथड पे आप फोकस करिए। फर्स्ट मेथड बता रहा हूं जो कॉम्बिनेशन के बेस पर है, चूंकि हम कॉम्बिनेशन पढ़े हुए हैं तो आपको इजीली समझ में आ जाएगी। सेकंड मेथड है नंबरिंग बेस पर, वो मेथड भी इजी है। तो पहले मैं आपको बता रहा हूं कॉम्बिनेशन मेथड। कॉम्बिनेशन मेथड कहती है सबसे पहले हम फाइंड करेंगे हमारे पास हॉरिजॉन्टल लाइन कितनी है, तो one two three four horizontal line हो गई। वर्टिकल लाइंस देखिए one two three four five, vertical lines हमारे पास फाइव हो गई। अब आप ध्यान दीजिए एक आयत कैसे बनता है, जब हम दो हॉरिजॉन्टल लाइन और दो वर्टिकल लाइन को आपस में मिला देते हैं, मतलब कि हमको चार हॉरिजॉन्टल में से कितने का चुनाव करना पड़ेगा, दो का। उसी प्रकार पांच वर्टिकल लाइन में से दो का हमको क्या करना पड़ेगा, सिलेक्शन। ये भी चाहिए एंड ये भी, तो साइन कौन सा आ जाएगा बीच में, मल्टीप्लाई। और जैसे ही आपने इस इक्वेशन को लिखा आपको याद आ गया होगा कॉम्बिनेशन में हमने कैसे सॉल्व किया है। Four multiply three upon two multiply one, five multiply four upon two multiply one, two two ज़ा फोर से फोर क्या हो गया, कैंसल। फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और ट्वेल्व फाइव ज़ा सिक्सटी। इट मीन्स इस फिगर में number of rectangles कितने बने हुए हैं, सिक्सटी बने हुए हैं। इजी अप्रोच है, बिल्कुल आ जाएगा। इसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है क्योंकि आपको कॉम्बिनेशन का यूज करना पड़ेगा। इससे भी एक और बेटर मेथड है मेरे पास, वो आपका टाइम सेव कर देगी और आपको कॉम्बिनेशन भी नहीं लगाना पड़ेगा। उस मेथड को मैं लास्ट तक यूज करूंगा, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए तो सभी फिगर आपको क्लियर हो जाएंगे। तो वो मेथड क्या होती है इसको हम समझते हैं। उस मेथड में हमको नंबरिंग प्रोवाइड करनी है। नंबरिंग का मतलब होता है हमारे पास कितने बॉक्स बने हैं, तो हम एक बार उनको हॉरिजॉन्टली नंबर देते हैं, वन टू थ्री फोर, और इन सबको यदि हम ऐड करना चाहेंगे तो हमारे पास addition one plus two three, three plus three six plus four कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा। अब हम कैसे नंबर देंगे, अभी हमने वर्टिकली दी है, अब हम हॉरिजॉन्टल देंगे। तो ये वन तो पहले से लिखा है, ये टू और ये क्या हो गया हमारे पास थ्री, और इस दिशा में यदि हम ऐड करेंगे तो हमारे पास कितना एडिशन हो जाएगा, one plus two three, three plus three कितना हो गया, सिक्स हो गया। हम क्या कह देंगे, सिक्स का मल्टीप्लाई टेन से, और आंसर कितना मिल जाएगा, सिक्सटी मिल जाएगा।
दोनों आंसर सेम हो गए हमारे पास। बस दो मेथड का यूज किया है मैंने, एक यूज किया है मैंने कॉम्बिनेशन का, एक किया है नंबरिंग का। जो मेथड आपको बेस्ट लगे आप उस पर फोकस करिए। मैं एक और एग्जांपल लेता हूं, उससे आपको दोनों मेथड और क्लियर हो जाएंगी। सबसे पहले हम देखेंगे हॉरिजॉन्टल लाइन कितनी है, तो हमारे पास one two three four five six, पर सिक्स में से कितने को चुनाव करना पड़ेगा, दो का। Vertical lines one two three four, verticals four हैं, परंतु हम चुनाव करेंगे सिर्फ और सिर्फ दो वर्टिकल लाइन का, और बीच में साइन हमेशा क्या आएगा, multiply. Six multiply five upon two multiply one, four multiply three upon two multiply one, two two ज़ा फोर से फोर कैंसल, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, थर्टी थ्री ज़ा नाइन्टी। तो नंबर ऑफ rectangles कितने हो गए इसमें, नाइन्टी हो गए। ये कॉम्बिनेशन मेथड आई होप आपको सभी को समझ में आ गई होगी। अब हम आते हैं अपने नंबरिंग मेथड पे। नंबरिंग प्रोवाइड करिए वन टू थ्री और इनको ऐड कर दीजिए, कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। अब इस दिशा में नंबरिंग दीजिए one two three four five और इनको ऐड कर दीजिए, तो इनका एडिशन कितना होगा, one plus two three, three plus three six, plus four ten, plus five fifteen. और क्या करेंगे, फिफ्टीन का सिक्स से मल्टीप्लाई, फिफ्टीन सिक्स ज़ा नाइन्टी। ये लीजिए, फिर से आंसर कैसा मिल गया हमको, सेम मिल गया। तो या तो आप कॉम्बिनेशन चैप्टर को समझ चुके हैं तो उसका यूज़ करिए, या तो आप नंबरिंग मेथड का यूज़ कर लीजिए, जो भी आपको बेस्ट लगे। चलिए आगे देखते हैं हम। चलिए इस सम पे आते हैं। इस सम को मैं इजी कर देता हूं आपके लिए नंबरिंग मेथड से सॉल्व। नंबरिंग मेथड क्या कहती है, नंबर एलोकेट करिए वन टू थ्री और ऐड कर दीजिए, one plus two three, three plus three कितना हो गया, सिक्स। तो नंबर ऑफ rectangle कितने हो गए हमारे पास, सिक्स। इजी है। चलिए एक और सम देखते हैं। हाँ जी, ये सम थोड़ा सा टिपिकल ले लिया है मैंने, दिख रहा है इजी, पर थोड़ा सा इसमें अपन को एक स्टेप बढ़ाना पड़ेगा। पहले हम नंबर प्रोवाइड करते हैं वन टू थ्री फोर और ऐड करने पे कितना हो जाएगा, टेन। अब इस दिशा में नंबर दीजिए वन टू थ्री, ऐड कर दीजिए, कितना हो जाएगा, सिक्स, सिक्स और यहाँ का टेन, टोटल एडिशन कर दीजिए, कितना हो गया हमारे पास, सिक्सटीन। मतलब कितने rectangle बने हुए हैं, सिक्सटीन। पर थोड़ा सा आप एक स्टेप समझिए, इस वाले सेक्शन में देखिए हमने दो बार नंबर दिए हुए हैं, तो दो बार नंबर देने का मतलब है वो वाला भाग कितनी बार काउंट हो गया है, टू टाइम्स। तो हम एक टाइम्स क्या कर देंगे इससे, माइनस, तो फाइनल आंसर कितना जाएगा, फिफ्टीन। स्टेप याद हो जाएगा। नंबरिंग प्रोवाइड करके ऐड करके जब हम फाइनल आंसर निकालेंगे तो उस सेक्शन को या उतने सेक्शन हम माइनस कर देंगे जितने सेक्शन में हमने दो बार नंबर लिखे हुए हैं।
जैसा कि हमने ट्राइंगल में देखा हुआ था, याद आया सभी को? ट्राइंगल में भी हमने यही बताया था कि जिस सेक्शन में दो बार नंबर आ जाएंगे उनमें से हम एक सेक्शन को या जितने सेक्शन में नंबर है उन सबको क्या कर देते हैं, माइनस कर देते हैं। चलिए इसी बेस पर एक और सम देखते हैं हम। इस सम को देखिए, इस सम में भी हमको ऐसे ही कुछ देखने मिलेगा। One two three four, add करने पे कितना हो जाएगा, ten. One two three four, add करने पे कितना हो जाएगा, ten. One two three four, add करने पे कितना हो जाएगा, ten. Ten plus ten plus ten कितना हो गया हमारे पास, थर्टी। पर ऐसे बॉक्स या ऐसे सेक्शन, ऐसे भाग जहाँ पे दो बार नंबर लिखा है, एक ये वाला भाग है दो बार नंबर, एक ये वाला भाग है दो बार नंबर, तो हम इससे टू क्या कर देंगे, माइनस। तो फाइनल आंसर कितना आ जाएगा हमारे पास, ट्वेंटी एट। इट मीन्स इस फिगर में ट्वेंटी एट rectangles बने हुए हैं। क्लियर हो गया आप सभी को? चलिए अब हम आते हैं टाइप नंबर टू पर। टाइप नंबर टू थोड़ा सा हार्ड लेवल है क्योंकि इसमें आपको मेहनत थोड़ी ज़्यादा लगेगी। इसमें फिगर ही ऐसा दिया जाएगा और पूछा भी जाएगा कुछ ऐसा। देखिए क्या पूछा है, ओनली rectangles. हमको ये फिगर जो दिया हुआ है इस फिगर में हमको केवल और केवल आयत फाइंड करके दिखाना है। अब ऐसा क्यों पूछा है, इस फिगर में आप ध्यान से देखेंगे तो आपको दिखाई देगा कि हमारे पास ये वर्ग बने हुए हैं। ये देखिए वर्ग बने हुए हैं, स्क्वायर्स, पर हमको इनको काउंट नहीं करना, सिर्फ और सिर्फ क्या कहना है, ओनली rectangle, क्योंकि इन दो वर्गों से भी एक क्या बना हुआ है, ये आयत बना है। इन तीन वर्गों को हमने ज्वाइन कर दिया तो एक कंप्लीट क्या बन जाएगा हमारे पास, आयत बन जाएगा। तो ऐसे फिगर जहाँ पे आयत के अलावा वर्ग भी बनते हैं तो हमसे क्या पूछेगा, केवल और केवल आयत बताइए। तो हम इसलिए क्या करेंगे, हम पहले निकालें इसमें टोटल कितने rectangle बने हुए हैं और उनमें से माइनस कर दें नंबर ऑफ स्क्वायर्स कितने बने हुए हैं। तो बचा हमारे पास क्या, केवल और केवल आयत, ओनली rectangle. इस फॉर्मूले को आप समझिए, पहले हम क्या निकालेंगे, टोटल कितने rectangle बने हुए हैं, उसे माइनस क्या करेंगे, कितने स्क्वायर्स बने हुए हैं, तब हमारे पास जो आंसर निकलेगा वो बनेगा केवल और केवल आयत। उसमें कोई भी rectangle ऐसा नहीं होगा जहां पे स्क्वायर काउंट हो रहा होगा। प्रोसेस क्लियर हो गई। अब कैसे सॉल्व करना है इसको मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं, तो आप इसी सवाल को देखिए। सबसे पहले हम निकालें टोटल rectangle कितनी है। क्या प्रोवाइड किया था, number one two three, add करने पर कितना आया था हमारे पास, सिक्स आया था। वन टू थ्री ऐड करने पे कितना आया था, सिक्स, और सिक्स का सिक्स से मल्टीप्लाई कितना हो गया हमारे पास, थर्टी सिक्स। मतलब कि टोटल rectangle कितने बने हुए हमारे पास, थर्टी सिक्स।
बने हुए हैं। अब इससे हम माइनस करेंगे क्या, स्क्वायर्स कितने बने हुए हैं। अब स्क्वायर्स को फाइंड करने के लिए हमने लेसन नंबर थ्री में समझा हुआ है। ये हमारे पास थ्री क्रॉस थ्री की टेबल है, तो थ्री क्रॉस थ्री मीन्स नाइन, फिर two cross two means four, फिर one cross one means one, और इन सबको ऐड करने पे कितना जाएगा, फोर्टीन। मतलब नंबर ऑफ स्क्वायर्स कितने बने हुए हैं, फोर्टीन। और थर्टी सिक्स में से जैसे फोर्टीन हम माइनस कर देंगे तो ट्वेंटी टू जो बचा यही बनेगा, जो क्या कहा जाएगा, ओनली rectangle, केवल और केवल आयत बने हुए हैं कितने। बहुत ध्यान से सम पढ़िएगा एग्जाम में, उसने क्या पूछा, आयत पूछा है या केवल आयत पूछा है। इसी के बेस में मैं एक और सम आपको करा देता हूँ। इस सम में हमको निकालना ओनली rectangle, केवल और केवल आयत कितने बने हैं। पहले हम क्या निकालेंगे, टोटल rectangle कितने हैं, one two three four five six. Add कर दीजिए इन सबको, ऐड करिए, ऐड करने पर ट्वेंटी वन आ जाएगा। अब इस दिशा में देखेंगे वन टू थ्री, ऐड करने पे कितना हो जाएगा, सिक्स, और सिक्स का मल्टीप्लाई हम किससे करेंगे, ट्वेंटी वन से, तो ट्वेंटी वन सिक्स ज़ा कितना हो जाएगा, सिक्स वन ज़ा सिक्स, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, वन ट्वेंटी सिक्स। ये क्या निकले हमारे पास, टोटल, टोटल क्या निकले हैं, rectangle. टोटल rectangle में से हम क्या माइनस करेंगे, स्क्वायर्स को माइनस करेंगे। अब स्क्वायर निकालते हैं, तो स्क्वायर में ये फोर क्रॉस थ्री की टेबल बनी हुई है, सॉरी सिक्स क्रॉस थ्री की table, eighteen, five cross two, ten, four cross one, four, add कर दीजिए, eighteen plus ten twenty eight plus four कितना, थर्टी टू, मतलब कितने स्क्वायर हैं, थर्टी टू, और उसको माइनस कर दीजिए, तो माइनस करने पर आपको आंसर मिल जाएगा। उससे पता चल जाएगा हमारे पास नंबर ऑफ rectangles कितने बने हुए हैं, और नंबर ऑफ rectangles हमारे पास माइनस करने पे कितने आ जाएंगे, 94 आ जाएंगे। इट मीन्स इस फिगर में नंबर ऑफ rectangle हमारे पास 94 हैं, जिनमें कोई भी स्क्वायर काउंट नहीं हो रहा है। तो ये थोड़ा सा हार्ड लेवल हो जाता है, तो आपको सम को ध्यान से समझना होगा, उसने आयत पूछा है या केवल आयत पूछा है। केवल आयत वाले सवाल थोड़ा सा लेंदी हो जाएगा, आपको टोटल rectangle में से क्या माइनस करना पड़ेगा, नंबर ऑफ स्क्वायर्स, और नंबर ऑफ स्क्वायर्स हम टाइप नंबर थ्री में, लेसन नंबर थ्री में समझे हुए हैं। आप इस वीडियो के बाद फिर से रिवाइज कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए आगे रीड करते हैं। आगे रीड करने पर हमारे पास एक और सम दिया हुआ है, इस सम को भी हम ट्राई कर लेते हैं। इस सम को ट्राई करने पर पहले हम क्या फाइंड करेंगे, number of total rectangle, one two three, एडिशन कितना six, two three four five, addition कितना फिफ्टीन, और फिफ्टीन सिक्स कितना हो जाएगा नाइन्टी। क्लियर है? इससे माइनस क्या करेंगे हम नंबर ऑफ स्क्वायर्स, स्क्वायर्स के लिए ये थ्री क्रॉस फाइव की टेबल बनी हुई है, three cross five fifteen, two cross four eight, one cross three three, add करने पर fifteen plus eight twenty three plus three कितना ट्वेंटी सिक्स, मतलब क्या माइनस हो जाएगा इससे ट्वेंटी सिक्स स्क्वायर माइनस हो जाएंगे। और जैसे आप ट्वेंटी सिक्स स्क्वायर क्या कर देंगे माइनस कर देंगे तो आपके पास आंसर कितना बचेगा सिक्सटी फोर। मतलब सिक्सटी फोर फिगर ऐसे हैं जो केवल और केवल आयत में काउंट होंगे। आई होप अब आपको क्लियर हो गया होगा। तो मैं आपको एक होमवर्क दे रहा हूँ। होमवर्क आपके लिए ये है जहां पर आपको केवल और केवल आयत फाइंड करना है। तब तक के लिए जय हिंद ऑल ऑफ यू।